हेलो दोस्तों, आप सभी का हमारे इस YouTube channel Alpha Monitor में बहुत बहुत स्वागत है। नहाते समय न करें ये गलतियाँ। कौन सी गलतियाँ नहीं करनी है, आइए जानते हैं। दोस्तों, आप इस वीडियो को अंत तक पूरा देखिएगा ताकि आपको पूरी जानकारी मिल सके। आपने ये कहावत तो सुनी ही होगी कि नहाने से तन और मन दोनों ही साफ हो जाते हैं, इसीलिए नहाना हमारे लिए बहुत ज़रूरी होता है। रोज़ स्नान करते समय ये गलतियाँ आपकी सेहत और सूरत दोनों को ख़राब कर सकती है। अगर आप भी सुबह स्नान करते समय ये पांच गलतियाँ करते हैं जो हम आपको इस वीडियो में बताने वाले हैं, तो ये आपके स्वास्थ्य के लिए नुकसानदायक साबित हो सकता है। इसीलिए आज हम आपको ऐसी पांच गलतियों के बारे में बताएंगे जो किसी को भी नहीं करनी चाहिए। लेकिन उससे पहले आप हमारे इस YouTube channel Alpha Monitor को सब्सक्राइब ज़रूर कर लें और सब्सक्राइब करने के बाद जो घंटी का बटन आता है उस पर क्लिक करके सभी नोटिफिकेशन ऑन कर लें ताकि आपको नए नए वीडियो सबसे पहले मिलते रहें। तो चलिए शुरू करते हैं। नंबर एक, हर व्यक्ति नहाने के लिए शैम्पू और साबुन का इस्तेमाल करता है, लेकिन क्या आप जानते हैं कि इन सभी में मौजूद केमिकल आपके शरीर के लिए कितने नुकसानदायक होते हैं? इसीलिए इन पदार्थों का कम से कम ही इस्तेमाल करें। नंबर दो, अक्सर लोग सर्दियों के दिनों में गर्म पानी से नहाना पसंद करते हैं, लेकिन ज़्यादा गर्म पानी आपकी त्वचा के लिए बहुत नुकसानदायक होता है, क्योंकि इससे शरीर में झुर्रियाँ पड़ने लगती है और आपकी त्वचा में उम्र से पहले ही बुढ़ापा झलकने लगता है। नंबर तीन, स्नान करने के बाद में कभी भी शरीर को रगड़ रगड़ कर तौलिए से साफ नहीं करना चाहिए, क्योंकि ऐसा करने से आपके शरीर में मौजूद मॉइस्चराइजर पूरी तरह से ख़त्म हो जाता है और हमारी त्वचा पर खुश्की बनी रहती है। नंबर चार, नहाते समय कई लोग शरीर को स्पंज से साफ करते हैं, लेकिन यही स्पंज कभी-कभी आपके लिए बीमारी का कारण भी बन जाता है। रोगाणु सूक्ष्म जीव होते हैं जो यदि आपके शरीर में दाखिल हो जाए तो बीमारी और संक्रमण पैदा कर सकते हैं, जो आपके स्वास्थ्य के लिए अच्छा नहीं है। इसीलिए इस स्पंज को आप समय-समय पर बदलते रहें। और दोस्तों नंबर पाँच है, ज़्यादा देर तक स्नान करना आपके स्वास्थ्य के लिए नुकसानदायक होता है। अगर आप अपने शरीर की त्वचा को खूबसूरत और स्वस्थ बनाए रखना चाहते हैं तो कभी भी ज़्यादा देर तक स्नान ना करें, क्योंकि ऐसा करने से आपकी त्वचा शुष्क पड़ जाती है और आपको कई त्वचा रोग भी हो सकते हैं। इसीलिए आप इस बात का विशेष ध्यान रखें। आज के लिए बस इतना ही। आशा करते हैं आपको जानकारी पसंद आई होगी। पसंद आई है तो वीडियो को लाइक और शेयर करें और हमारे इस YouTube channel Alpha Monitor को सब्सक्राइब ज़रूर कर लें। इस वीडियो को देखने के लिए आपका बहुत बहुत धन्यवाद दोस्तों।